इस वीडियो में हम लोग Bihar board class seventh प्रश्नावली 15.3 का क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे। तो देखते रहिएगा वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय के बाद हम करते वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, निम्नलिखित व्यास वाले वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए। इसमें देखिए यहाँ पे पहला नंबर दिया है, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसी का परिधि क्या करना है, निकालना है, और इसका व्यास दिया है चौदह सेंटीमीटर। तो चलिए इसको हम क्वेश्चन समझते, इस क्वेश्चन को हम कॉपी में अच्छा से समझ लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, चार, चार नंबर में कह रहा है निम्नलिखित व्यास वाले, निम्नलिखित व्यास यानी कि ये जो चार ठो ऑप्शन दिया है इसमें से व्यास वाले वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए। इसमें ये क्या है, व्यास दिया हुआ है और इसका परिधि क्या करना है, आपको निकालना है। तो चलिए इसको हम किस प्रकार से देखेंगे वो देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले ये क्या है, वृत्त है, तो यहाँ पर हम वृत्त का चित्र पार लेंगे। ये हो गया हमारा चित्र, हो गया वृत्त का। और इस वृत्त का क्या है, ये व्यास दिया है। व्यास क्या होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक होता है, यहाँ से लेके ये यहाँ तक क्या है, चौदह सेंटीमीटर दिया हुआ है, चौदह सेंटीमीटर दिया है। और इस वृत्त के व्यास दिया हुआ है तो क्या करना है, परिधि ज्ञात करना है। परिधि ज्ञात करना यानी कि ये इसका क्या है, परिधि है, ये इसका क्या होता है, परिधि, ये चारों होता है इसका परिधि। तो परिधि हम इसको ज्ञात करेंगे तो देखिए किस प्रकार से हम इसका परिधि ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले लिख लेंगे पहला नंबर, ये है पहला नंबर। पहला नंबर में लिखेंगे वृत्त की, वृत्त की व्यास दिया हुआ है, व्यास, वृत्त की व्यास कितना दिया हुआ है यहाँ पर चौदह सेंटीमीटर। पहला में चौदह सेंटीमीटर है तो लिख देंगे चौदह सेंटीमीटर। तो निकालना क्या है, वृत्त का परिधि निकालना है, तो लिखेंगे वृत्त का परिधि, परिधि। तो देखिए वृत्त का परिधि में हम क्या करेंगे, यहाँ पर कितना लिखेंगे वृत्त का परिधि। जब यहाँ पे वृत्त का परिधि जब हमारा आर दिया रहता था तो हम क्या करते थे, लिखते थे टू पाई आर. लेकिन इसमें क्या है, व्यास दिया है। जब व्यास दिया रहेगा तो हम क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे पाई डी, पाई डी। वृत्त का परिधि का सूत्र हो गया पाई डी, जब हमारा व्यास दिया रहता है तब। और जब यहाँ पे त्रिज्या दिया रहता है तो हम क्या करते हैं, टू पाई आर लगाते हैं वृत्त की परिधि निकालने के लिए फार्मूला। तो यहाँ पर देखिए वृत्त का परिधि बराबर टू पाई डी, तो पाई का मान दिया है बाईस बटे सात और गुना का चिन्ह लगा देंगे, डी दिया हुआ है, डी यानी कि डायोमीटर, अंग्रेजी में इसको कहते हैं डायोमीटर, डी से सूचित करते हैं और हिंदी में इसको कहते हैं व्यास। तो यहाँ पर व्यास कितना है, चौदह सेंटीमीटर, तो चौदह सेंटीमीटर लिख देंगे। अब इसको हम काट लेंगे, इसको हम काटेंगे सात एकान सात और सात दूनी के चौदह, यानी कि यहाँ पे कितना आ गया, बाईस दूनी के चौवालीस सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में है तो यही हो गया पहला का आंसर। अब हम इसी प्रकार से दूसरा नंबर देख लेते हैं। दूसरा नंबर में देखिए दिया हुआ है, दूसरा नंबर में भी ये क्या है, व्यास दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिखेंगे वृत्त की व्यास, वृत्त की व्यास, वृत्त की व्यास कितना दिया है, अट्ठाईस सेंटीमीटर, तो लिख देंगे अट्ठाईस सेंटीमीटर। निकालना क्या है, वृत्त की परिधि ज्ञात करना है, तो यहाँ पर लिखेंगे वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि, परिधि, वृत्त की परिधि बराबर कितना होता है? पाई डी, तो पाई डी। तो इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखेंगे पाई का मान रख लेंगे हम बाईस बट्टे सात गुने डी कितना दिया है? अट्ठाईस सेंटीमीटर, तो लिख देंगे अट्ठाईस सेंटीमीटर। इसमें भी काट लेंगे, अब इसमें हम काटेंगे सात एकान सात और सात चौके अट्ठाईस, चार बार में ये अट्ठाईस कट गया। अब बाईस को हम चार से गुना करेंगे तो बाईस चौके बीस चौके अस्सी और दो चौके आठ, यानी कि अट्ठासी सेंटीमीटर में है, तो लिख देंगे सेंटीमीटर में। यही हो गया इसका आंसर। अब इसी प्रकार से तीसरा नंबर, तीसरा नंबर को भी इसी प्रकार से हल करेंगे। अब तीसरा नंबर में भी वृत्त की यहाँ पे व्यास दिया हुआ है, लिखेंगे वृत्त की व्यास, ये तीसरा नंबर दिया हुआ है व्यास। वृत्त का व्यास कितना दिया है? छप्पन सेंटीमीटर, छप्पन मिलीमीटर में है, तो लिख देंगे मिलीमीटर। अब इसके बाद निकालना क्या है? वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि निकालना है, परिधि हमें निकालना है, ये हमें नहीं पता है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? पाई डी, पाई डी। तो पाई का मान कितना होता है? बाईस बटे सात गुने डी कितना दिया है? छप्पन मिलीमीटर में, छप्पन मिलीमीटर। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, इसको काट लेंगे सात एकान सात और सात अट्ठे के छप्पन, और बाईस को हम आठ से गुना करेंगे, बाईस को आठ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? एक सौ बहत्तर टोटल आ जाता है एक सौ बहत्तर मिलीमीटर, मिलीमीटर। यही हो गया इसका आंसर। चौथा नंबर आप लोग खुद से बना करके देख लीजिए, चौथा नंबर आपसे खुद से बन जाता है तो हम इसका मतलब समझेंगे आपको समझ में सब कुछ आ गया। अगर नहीं बनता है तो आप लोग दोबारा वीडियो को देखिएगा, तब आपको अच्छा से बन जाएगा ये चौथा नंबर। अब हम अगले वीडियो में इनसे आगे देखेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।